Special good afternoon to all of you. आप सभी पॉलिटेक्निक स्टूडेंट ज्यादातर क्वेश्चन यह कर रहे हैं, सर यह बताइए कि polytechnic 1st semester, 3rd semester, 5th semester कभी एग्जाम होने हैं तो कैंसल किसका हो रहा है? मतलब कैंसल एक प्रकार से आपको आसान भाषा में पोस्टपोन बोलते हैं, लेकिन नहीं समझ पाते तो कैंसल बोल देना सीधे। लेकिन समझो बात को, किसका एग्जाम पोस्टपोन या आगे जा रहा है, क्या वो फर्स्ट सेमेस्टर वाले हैं, कि वो थर्ड सेमेस्टर वाले हैं, कि फिफ्थ सेमेस्टर वाले हैं? क्योंकि सबसे बड़ी बात यहीं पे आ जाती है, क्योंकि पिछले दिनों की यदि आप अपडेट देखें तो उसमें क्या बताया गया था, उसमें कहा है, जिसे हम लोग कह रहे थे ना कि फाइनल ईयर वालों का कि भाई आ, सब चीज तो कंप्लीट हो गया टाइम से, अगस्त से चल रहा है, दिसंबर तक कंप्लीट हो गया, इनका एग्जाम करा लो, फर्स्ट ईयर का बाद में करा लेना, क्या दिक्कत है। तो इसी को लेकर के काफी स्टूडेंट का डाउट है, तो ज्यादा ज्यादा मैसेज आ रहा है तो अब सबका रिप्लाई नहीं पॉसिबल पता, मैं एक वीडियो के थ्रू आपको अपडेट कर देते हैं। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा study powerpoint ऐप, जहां पे आप ऑफर का लाभ उठा सकते हैं, buy one get one offer. क्या मैटर है भैया, अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में तो टू सेमेस्टर का Course Join करो, पहला सेमेस्टर बिल्कुल फ्री है। थर्ड में हो तो फोर्थ, थर्ड फ्री हो जाएगा, फिफ्थ में हो तो सिक्स Join करो और फिफ्थ फ्री हो जाएगा। और जैसे एग्जाम समाप्त होगा नए सेमेस्टर की तैयारी बिल्कुल स्टार्ट कर दी जाएगी। पहले से भी रिकॉर्डेड क्लास है, लेकिन सब में लाइव क्लास चलेगी, एक दो नहीं, पूरे hundred percent live class, no recorded, ठीक है। तो आइए आगे की तरफ बढ़ते हैं और सब चीज पहले स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो देखिए नोटिस जो सुबह सुबह सब लोग जारी किए थे उसमें यही देख करके सब बता रहे हैं भाई कि आपका परीक्षा देखो लिखा गया है कि स्थगित हो गई है, मतलब रोक दी गई, पोस्टपोन कुछ समय बाद होगी, समझ रहे हो। तो ये चीज है, तो बहुत ज्यादा टाइम नहीं, पांच दस दिन बहुत बड़ा थोड़ी होता है, तो टाइम मिल गया, पढ़ाई सब लोग करते रहेंगे, कोई भी खाली नहीं बैठेगा, पांच दस दिन बाद फिर एग्जाम होगा। लेकिन आइए आपको अपडेट की तरफ लेके चलते हैं और अभी हम लोग गूगल पे चलेंगे और ट्विटर ट्वीट देखेंगे। जावेद मुस्तफा सर का भी कुछ ट्वीट आ चुका है, आप लोग को मैं दिखाना चाहूंगा, जिसमें उन्होंने सब चीज एकदम क्लियर कर दिया गया है, ठीक है, जो कि आपको हमेशा सही अपडेट देते हैं, ठीक है। तो आइए, अभी अभी इन्होंने ट्वीट किया है जब हम लोगों ने देखा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे फटाफट से चलते हैं भाई जावेद मुस्तफा सर, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने एक ट्वीट भी कर दिया है, अगर आप सुबह सुबह देखेंगे तो देख सकते हैं इनके पे भी बहुत ज्यादा मैसेज आ गया था भाई, सबका रिप्लाई ये भी नहीं कर पाए क्योंकि इतने ज्यादा ही मैसेज आ रहे हैं, ठीक है। वेरीफाइड अकाउंट हो, सोलह मिनट पहले इन्होंने ट्वीट किया था। इन्होंने कहा है कि कल से अभी तक अगर देखें तो हजार से भी ज्यादा मैसेज आ चुके हैं स्टूडेंट के, और स्टूडेंट यहाँ पूछ रहे हैं कि क्या सही में परीक्षा रुक गई है, क्या कुछ दिन बाद होगी, सर बताइए सही है कि नहीं। तो यह बिल्कुल हंड्रेड वन परसेंट सही है। और इसमें देख सकते हैं कहा जा रहा है कि स्टूडेंट को यही बताना चाहते हैं कि आपका जो परीक्षा थी वो पच्चीस जनवरी वाली से, मतलब जनवरी जो होनी थी वो अब नहीं होगी। कब होगी, थोड़ा सा बाद में होगी, ठीक है, फरवरी के प्रथम सप्ताह में हो सकती है। इसका शेड्यूल जारी किया जाएगा। थोड़ा सा इंतजार कीजिए, आपके सामने यह चीज आ जाएगी ना, तो आप लोग परेशान मत होइए। आप सभी स्टूडेंट, अब देखो फर्स्ट सेमेस्टर वाले हो, चाहे वो थर्ड वाले हो, चाहे वो फिफ्थ वाले हो, सबका, लेकिन मैं आपसे कहूंगा पढ़ाई करो। क्यों पता है कि अभी तक तो पता चल रहा था फर्स्ट और पहला और पांचवा एक साथ एग्जाम होगा, लेकिन तीसरा सेमेस्टर इन सबका होने के बाद हो रहा था, तो एक अच्छा सा टाइम भी मिल रहा था, आगे पीछे होगा तो पढ़ लोगे, समझ रहे हो। तो अब क्या है कि अब आगे पीछे जो गैप था, अब देखो हो सकता है वो गैप खत्म हो जाए, समझ रहे हो, तो जो थोड़ा बहुत वो भी ना मिले तब तो, क्योंकि छुट्टियों पर भी तो डिपेंड होता है गैप ना, तो वो नहीं होगा तब कहां से गैप का लाभ उठाओगे। तो इसीलिए आप सभी स्टूडेंट से मैं कह रहा हूं कि अब आगे पता नहीं गैप होगा कि नहीं होगा, कितना होगा, क्या होगा, तो सभी सब्जेक्ट की पढ़ाई ताबड़तोड़ करना स्टार्ट कर दीजिए। और जैसे शेड्यूल आएगा हम आपको वीडियो के थ्रू अपडेट करेंगे। बाकी टेलीग्राम तो है ही है, ठीक है, जहां पे आपको सबसे पहले अपडेट मिली जाती है। और मैं आपसे कहना चाहूंगा कि दिन भर अपना पढ़ाई करते हो और सब कुछ करते हो, शाम को एक बार study powerpoint का टेलीग्राम चैनल जरूर चेक करें, क्योंकि हो सकता है कई अपडेट ऐसी होती है जिसका नोटिफिकेशन आपको ना मिल पाए या कहीं से मिस हो जाए और हाथ से वो अपडेट चली जाए और बाद में यही कहते हैं कि सर हमें तो पता ही नहीं था। जैसे आज के डेट में बात करूं, डेली स्टूडेंट दो चार पांच आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, सर पेपर दिए थे, अभी तीसरा सेमेस्टर में या पांचवें में या पास आउट है, सर रिजल्ट बीटीयूपी गायब हो गया है, कोई जुगाड़ हो तो निकाल दीजिए, सर कोई जुगाड़ है तो पैसा ले लीजिए, कर दीजिए, भैया काम खत्म। क्योंकि हर बार हम आपको चिल्ला चिल्ला के कहे हैं रिजल्ट हार्ड कॉपी में रखना है सभी स्टूडेंट को अपने पास, और जैसे ही आगे कुछ काम होगा उसका हमेशा काम लगता है, आप नहीं निकालें या आपकी गलती है और दोबारा वह मतलब मिलेगा भी नहीं, समझ गए। अब हाथ से अपॉर्चुनिटी चली गई, आने वाले सेमेस्टर में जरूर निकाल लेना, समझ ना। तो छोटी छोटी अपडेट होती है जो कि आप लोग मिस कर देते हैं, इग्नोर मारते हैं, कल भर पछताना पड़ता है। बाकी आप लोग समझदार तो है ही। ये वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात होगी ऐसे ही किसी अपडेट और इंफॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।